Dear friends, मेरा नाम Subhash Choudhary है और मैं भारत का एक सामान्य नागरिक हूँ। आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है हम सब के लिए और सीनियर सिटीज़न के लिए खासकर, क्योंकि ये वीडियो उन्हीं के बारे में है, उनके प्रॉब्लम के बारे में है। और आज हम उसकी बात करेंगे कि ऐसी कौन सी डेली बेसिस पे पांच चीज़ें हैं जो ज़िंदगी में हमारे सीनियर सिटीज़न फेस करते हैं। What are those five daily problems that a senior citizen can face? एक वरिष्ठ आदमी, एक एल्डरली आदमी अपने डेली रूटीन में, प्रतिदिन के जीवन में कौन सी ऐसी पांच तरह की समस्याएं हैं जिसको वो उसको झेलना पड़ता है, उससे उसका रूबरू होता है और उसके उसको परेशानी होती है। वीडियो अभी शुरू करते हैं, उससे पहले एक मज़ेदार मैसेज मेरे पास आया है। आ, उन्होंने हमें, एक हमारे मित्र हैं, उन्होंने मुझे भेजा है, आ, सर जी आप रोज़ बोलते हैं कि आज का वीडियो बहुत उपयोगी है, और एक इमोजी उन्होंने लगाया हार्ट का। तो मैं इन सज्जन को मैं धन्यवाद देता हूँ। उनका कहने का मतलब ये है, जो मेरी समझ में आता है, कि आप रोज़ बोलते हो कि बहुत इंपॉर्टेंट उपयोगी वीडियो है, तो क्या सब वीडियो उपयोगी होती है या आपका ऐसे ही बोलने का है? तो मित्रों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं कोई यहाँ टाइम पास करने नहीं आता हूँ, मैं कोई ऐसा वीडियो नहीं बनाता हूँ जो सिर्फ बनाने के लिए है। मेरा मकसद, जैसा कि मैंने पहले भी बोला, मकसद यही है कि हम आपको कोई मैसेज दे सकें, कोई इन्फॉर्मेशन दे सकें, कोई नॉलेज आपके साथ शेयर करें, या आप समझिए आपके प्रॉब्लम का हम भागीदार बन सकें, आपकी समस्याओं को हम समझें और उसमें जो भी मुझे समझ में आता है निदान, उसके बारे में हम बात करें। मोस्टली हम हेल्थ के बारे में बात करते हैं, हम मेंटल प्रॉब्लम के बारे में बात करते हैं, हम हैप्पीनेस के बारे में बात करते हैं, हम सक्सेस के बारे में बात करते हैं, हम फेलियर के बारे में बात करते हैं, हम बात करते हैं ज़्यादातर सीनियर सिटीज़न के बारे में, उनकी समस्याओं के बारे में। लेकिन उनके साथ साथ जो हमारे नौजवान दोस्त हैं, मित्र हैं, जो युवा हैं, जो बच्चे हैं, जो बीच के उम्र के हैं, उनके लिए भी उनके लिए भी हम बात करते हैं। लेकिन चूँकि सारी वीडियो बहुत ही उपयोगी होती है, मुझे काफ़ी, मैं उस पर स्टडी करता हूँ, काम करता हूँ, इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करता हूँ, उसके ऊपर मैं सोचता हूँ, मैं विचार करता हूँ, उसके बाद आपके सामने लाता हूँ, ताकि जो चीज़ मैं आपको बताऊँ, जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूँ, जो भी नॉलेज मैं आपके साथ शेयर करूँ, वो आपके लिए उपयोगी हो, आपका नॉलेज बढ़े, आपके जीवन में उसका उपयोग हो, और अगर आप उसको अमल करें तो आपको फ़ायदा हो। साथ ही साथ बहुत बार इसका पर्पस ये भी होता है कि हम हमारे जो दोस्त मित्र हैं उनको मैं मोटिवेट कर सकूं। बहुत सारे लोग हैं जो दुखी रहते हैं, परेशान रहते हैं, उनके जीवन में बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो मेरा एक प्रयास होता है कि अगर उस समस्या को मैं थोड़ा भी अगर हल कर सकता हूँ या कुछ हेल्प कर सकता हूँ, आपके दुखी मन को एक छोटी सी भी खुशी की और एक उम्मीद की अगर किरण मैं दिखा सकता हूँ, ये भी मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो दोस्तों, उपयोगी तो है और आज की वीडियो फिर से मैं बताना चाहता हूँ बहुत उपयोगी है, क्योंकि आज हम बात करेंगे ऐसी पांच समस्याओं के बारे में जो हमारे सीनियर सिटीज़न एवरीडे बेसिस पे उसको झेलते हैं, उनको वो प्रॉब्लम देखनी पड़ती है और उनके उनसे वो रूबरू होते हैं। देखिए, जैसे आप एज आपकी बढ़ती है ना, तो आपको फिजिकल प्रॉब्लम, आपको इमोशनल प्रॉब्लम, आपको सोशल चैलेंजेस आपको झेलना पड़ता है। ये सब आपकी समस्याएं होती हैं और डेली बेसिस पे होती हैं, ठीक है ना। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके प्रति आप वल्नरेबल हो जाते हैं। वल्नरेबल मतलब वो चीज़ आपको ज़्यादा अफेक्ट करता है। जैसे हेल्थ का प्रॉब्लम है, ओल्ड एज में बीमारी की समस्या बढ़ जाती है, आपकी बीमारियां ज़्यादा आपको अफेक्ट करती हैं, उसका नुकसान ज़्यादा होता है और ज़्यादा बार होता है। इसी तरीके से सोशल प्रॉब्लम, सोशल प्रॉब्लम से मेरा मतलब है Social Isolation, Loneliness. पहले आप एक मेन स्ट्रीम में थे, आप जॉब में थे, आप बिजनेस में थे, अभी आप रिटायर हो गए, आप घर पर बैठ गए, तो आपका जो सर्कल है वो छोटा हो गया, आपका सोशल एक्टिविटी कम हो गया या बंद हो गया। उसी तरीके से आपको Financial Insecurities हो गई, मतलब पैसे की कमी होगी, पैसे आपके पास लिमिटेड है, जो भी इनकम है वो लिमिटेड है। जिनको पेंशन आती है गवर्नमेंट की उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जिनको पेंशन नहीं आती है उनका तो पैसा लिमिटेड है ना। अब वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, इंटरेस्ट पे कुछ जो भी बना सकते हैं वो करेंगे, या किसी का कोई रेंटल आ रहा है तो वो होगा, लेकिन सबके साथ ऐसा नहीं होता है। तो उनकी Financial Insecurities है, पैसे की उनको प्रॉब्लम है, तो ये जो है उनको दिक्कत हो सकती है। इसी तरीके से कुछ लोगों को ओल्ड एज में केयर टेकर भी चाहिए, या चाहे फैमिली केयर केयर टेकिंग करे या बाहर से आप हायर करें। जैसे कुछ लोग बेड बेड रिडन हो जाते हैं तो उनको बाथरूम का काम है, नहाना धोना, खिलाना पिलाना, मेडिकल असिस्टेंस की बात है। तो ये जो समस्याएं हैं ये होती हैं ओल्ड एज में। तो आज हम बात करें ऐसी पांच चीज़ों की जो अपने सीनियर सिटीज़न जब आप हो जाते हैं तो उन चीज़ों से आपको रूबरू होना पड़ता है, उनको आपको रोज़ डेली आपको उसके बारे में प्रॉब्लम होती है, उसको क्या करें, कैसे हैंडल करें, वो भी बात करेंगे, लेकिन पहले समस्या तो समझें। तो सबसे प्रॉब्लम जो है पहली है वो होता है ओल्ड एज में हेल्थ इश्यू। हेल्थ इश्यू इसलिए कि बहुत सारी बीमारियां एज ज़्यादा होने के बाद, पचपन साठ होने के बाद आपको अफेक्ट करते हैं और वो ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। जैसे आपका हाइपरटेंशन है या डायबिटीज़ है या हार्ट की प्रॉब्लम है, आर्थराइटिस है और डिमेंशिया है, मतलब भूलने की बीमारी। ये पाँच छः बीमारी हैं जो आपको ओल्ड एज में ज़्यादा अफेक्ट करते हैं, ठीक है ना। जैसे अब हाई हाई बीपी, अभी हाई बीपी अगर आपका कंट्रोल में नहीं रहेगा तो क्या होगा? बहुत सारी बीमारियां हो जाती है हाई बीपी से। बीपी अगर आपका कंट्रोल में नहीं है, आप दवा लेके भी कंट्रोल करते हैं तो ठीक है, लेकिन मान लीजिए किसी कारण से अनकंट्रोल्ड हो गया तो इससे आपको स्ट्रोक हो सकता है, इससे आपको जो है ना हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है, किडनी फेलियर हो सकता है। तो ये जो क्रॉनिक प्रॉब्लम्स हैं वो हाई बीपी से होती है। इसी तरीके से डायबिटीज़ है, जैसे कि मैंने बोला diabetes a very bad disease, ये दुनिया भर की बीमारियों को आमंत्रण देता है। तो अगर डायबिटीज़ है तो उसकी वजह से अगर कॉम्प्लिकेशन हो जाए, अगर ज़्यादा हो गई तो आपके नर्व के डैमेज हो सकते हैं, किडनी की प्रॉब्लम हो सकती है, आँख ख़राब हो सकता है। बहुत बार बहुत बुज़ुर्गों को डायबिटीज़ बहुत ज़्यादा होने से पैर में घाव हो गया तो पैर का घाव अगर ध्यान नहीं दिया, घाव ही ठीक नहीं होता है, उंगली काटनी पड़ती है, पैर काटना पड़ता है। तो ये सब ओल्ड एज में बहुत तरह की समस्याएं होती हैं। इसी तरीके से अगर आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है तो उनको सूजन हो जाती है पैर में, उनको जो है ना दर्द होता है जॉइंट में, तो ये जो है आर्थराइटिस की वजह से होती है। इसी तरीके से बहुत सारी बीमारियां हैं और वो ऐसी प्रॉब्लम है कि आपको डेली डेली आपको जूझना पड़ता है, डेली बेसिस पे आपको जूझना पड़ता है। <coughs> ये तो वो हो गया। दूसरी हम बात करेंगे सोशल इनसिक्योरिटी की, Loneliness की, अकेलेपन, क्योंकि आपका सोशल एक्टिविटी कम हो जाता है तो आपका जो सोशल कनेक्शन है वो कम हो जाता है, क्योंकि आप रिटायर हो गए या हेल्थ आपकी ठीक नहीं है, बीमार रहते हैं तो ज़्यादा मिलना जुलना नहीं होगा, आप बाहर आपकी मोबिलिटी कम हो जाएगी, आप बाहर निकलोगे कम, दोस्तों से कम मिलोगे, पार्क में कम जाओगे, मार्केट में कम जाओगे, क्योंकि जब बीमार हो रिटायर होने के बाद और अगर हेल्थ इश्यू हो गई तो आपका मूवमेंट बहुत कम हो जाएगा। तो जब मूवमेंट ही नहीं हो होगा, लोगों से मिलना जुलना नहीं होगा, तो Loneliness होगा, अकेलापन होगा, Social Isolation हो जाएगा, आप अलग थलग पड़ जाओगे। अलग थलग पड़ने से अन्य तरह की बीमारियां होंगी, जैसे आपको ये depression की प्रॉब्लम हो सकती है, मेंटल डिसऑर्डर हो सकता है, भूलने की बीमारी हो सकती है, क्योंकि आप अलग थलग पड़ गए। तो ये जो है ना, ये ओल्ड एज में आपको प्रॉब्लम हो सकता है, फिजिकल और मेंटल दोनों चीज़ें हो सकती है। एंग्जाइटी आपको हो सकता है, कॉग्निटिव प्रॉब्लम मतलब पहचानने की जो प्रॉब्लम होती है, पहचान उतना नहीं पाएंगे, ज़्यादा एज होने पे ये सब चीज़ें होती हैं। तो ये एक Loneliness का भी प्रॉब्लम होता है, दूसरा प्रॉब्लम ये हो गया। तीसरा जो है ना <clears throat> आपका है फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी, मतलब पैसे की आपकी कमी हो जाएगी। पैसे आपका तो फिक्स है, आपकी तो अगर सैल मतलब मंथली आपको नहीं आ रहा है पेंशन वेंशन ऐसा कुछ, कितने लोग, एक परसेंट भी लोगों को नहीं होता है पेंशन रहता है सरकारी पेंशन, तो आपके पास जो जमा पूंजी है वही आप खाओगे, और इंटरेस्ट रेट भी इतना नहीं होता है, तो उसका इन्फ्लेशन को अगर इंटरेस्ट रेट को आप देख लें तो पैसा एक्चुअली आपका बढ़ता नहीं है, उसकी वैल्यू गिरती है अगर टैक्स कभी लगा दे तो। तो पैसे आप कहाँ से लाओगे? और पैसे तो चाहिए, मेडिकल केयर के लिए बहुत पैसे चाहिए, बहुत दवाई में, खाने पीने में, रहने में बहुत पैसे लगते हैं। और जिन लोगों को कोई क्रोनिक प्रॉब्लम है, <clears throat> क्रोनिक ओल्ड एज प्रॉब्लम है, जैसे मान लीजिए उनके हर महीने बहुत सारा हार्ट की प्रॉब्लम की दवाई आती है, शुगर की प्रॉब्लम की दवाई आती है, उसके अलावे मान लीजिए उनको रेगुलर दिखाना है, अभी किसी को ऐसी प्रॉब्लम उसको हर दस दिन पे दिखाना है, कुछ लोगों को किडनी की प्रॉब्लम हो जाती है तो उनको जो है वो डायलिसिस पे डालना पड़ता है, कितना खर्चा होता है, पैसे तो आपके पास है नहीं, गवर्नमेंट का तो कोई सपोर्ट है नहीं, नाम के लिए गवर्नमेंट तो कुछ करती है, गवर्नमेंट तो सीनियर सिटीज़न के साथ तो ऐसा सौतेला व्यवहार करती है। अभी उनको मैंने सुना सत्तर साल के बाद वो ये दे रहे हैं, कार्ड दे रहे हैं, मेडिकल कार्ड। अरे भाई सत्तर साल तक आदमी ज़िंदा कहाँ रहता है? आप देखो ना, साठ साल होने के बाद जो साठ साल होते हैं उसमें से सेवेंटी परसेंट लोग तो सत्तर से पहले मर जाते हैं। It is all eye wash, बस दिखाने के लिए है। और जैसे मैंने पहले बोला, लोगों की पैसे की प्रॉब्लम होती है तो कहीं जाना है, अपने बच्चे के पास जाना है, कहीं किसी धर्मस्थान जाना है, कहीं किसी मिलना, उसमें एक टिकट में था, टिकट में कुछ छूट मिलती थी ट्रेन टिकट में, वो भी आपने हटा दिया। तो गवर्नमेंट तो बिहेविंग लाइक कि वो क्या बोलूँ, वो तो ऐसा लगता है कि उनका सौतेला बच्चा है, इनको बस तकलीफ़ ही देना है। जिसने सालों साल मेहनत की, पैसे कमाए, इतना टैक्स भरा, उनके साथ भी कोई हमदर्दी नहीं, और जिनके पास कुछ नहीं था उनके लिए भी हमदर्दी नहीं। तो ऐसे ऐसे केसेस में वो फाइनेंशियल जो उतना खर्चा आएगा आदमी कहाँ से देगा, क्या करेगा? तो ये सब जो है प्रॉब्लम होती है। <clears throat> इसकी वजह से, फाइनेंशियल इशू की वजह से उनको स्ट्रेस हो जाएगा, एंग्जाइटी हो जाएगा, उनको डिक्रीज क्वालिटी ऑफ लाइफ हो जाएगा, मतलब क्वालिटी ऑफ लाइफ गिर जाएगा। क्वालिटी ऑफ लाइफ गिरने का मतलब अगर उनको ठीक से खाना नहीं मिलेगा, उनको ठीक से दवाई नहीं मिलेगी, उनको समय पे डॉक्टर का कंसल्टेशन नहीं मिलेगा, उनको मेडिकल असिस्टेंस नहीं मिलेगा, इंसान का क्या होगा? आप आप बताओ, आप सोचो, आप सोचो, ये इतनी बड़ी समस्या है। और ये लॉट जो है ना, ये सीनियर सिटीजन इतना इग्नोर्ड ग्रुप हो गया, ऐसा इग्नोर्ड सेक्शन हो गया सोसाइटी का, जिसके बारे में कोई बात नहीं करता है। महिला का उत्थान करेंगे, दलित का उत्थान करेंगे, अभी बच्चे का उत्थान करेंगे, युवा का उत्थान करेंगे, लेकिन जो सीनियर्स को जिंदा तो रहने दो भाई, उसके लिए तो कुछ करो, कुछ तो करो नाम के लिए भी। नहीं कुछ, आप पूरी ज़िंदगी कमाते खाते रहे, बुढ़ापे में आपको फिर से वही करना है, आपको ये तनाव झेलना है। Social security नाम की कुछ है नहीं, जो है उसका कोई मतलब नहीं है, बहुत कम लोगों को मिलता है। तो ये जो दिक्कत है ना, ये फाइनेंशियल इश्यू हमें हमारे सीनियर सिटीज़न को झेलना पड़ता है। मैं हाईलाइट इसलिए कर रहा हूँ कि शायद कभी कोई आदमी, कोई सरकार का आदमी, कोई गवर्नमेंट अफसर, कोई भी आदमी, कोई नेता इस चीज़ को, इस वीडियो को देखे तो उनको एक चीज़ रियलाइज़ हो कि जिस आदमी ने सारा दुनिया का भार अपने कंधे पे लेकर अपने बच्चों को पढ़ाया, समाज के लिए काम किया, देश के लिए काम किया, वो जब बूढ़ा हो जाता है तो आप उसको बस रिजेक्ट कर देते हो। आप ये बताइए, हमारे प्रधानमंत्री बहत्तर तिहत्तर साल के हैं, हमारे अभी अमेरिका का जो प्रेसिडेंट चुना गया वो सेवेंटी एट सेवेंटी नाइन ईयर का है। वो सेवेंटी एट सेवेंटी नाइन में पूरा अमेरिका देश चला सकता है, लेकिन हमारे लोग साठ साल के होते ही एकदम से नकारा हो जाते हैं। आप उसको रिटायर कर देते हो, उसको कोई सुविधा नहीं है, जो थोड़ी बहुत न उसको आप कोई पेंशन देते हो, न उसको आप कोई सुविधा देते हो, उसकी नौकरी भी आप ले लेते हो, उसको आप टैक्स भी डालते हो। क्या है ये? तो बोलना पड़ेगा ना, मैं तो बोलूँगा इस बात को, किसी को अच्छा लगे बुरा लगे मैं तो बोलूँगा, बिकॉज हमारे समाज हमारे समाज की बात है, मेरे ग्रुप जो हमारे सीनियर सिटीजन फ्रेंड्स हैं, उनके अगर आंख से आंसू टपकते हैं और फिर उनके बच्चे भी उनको ध्यान नहीं देते हैं, उनकी बीबी बहुत बार तो बीबियां भी नहीं ध्यान देती हैं, और महिलाएं हैं तो उनके बच्चे उनका ध्यान नहीं, बेटा बेटी ध्यान नहीं देते, वो कहाँ जाएं, किधर जाएं? तो ये समस्या जो है ना डे डे टू डे उनको झेलना पड़ता है। इसके बाद जो है चौथी चीज़ है एज बढ़ने की और discrimination, जो मैंने अभी बोला, उनके साथ discrimination हो जाता है, उनको कोई महत्व नहीं दिया जाता, घर में भी उनको बाइकआउट किया जाता है, कोई उनसे बात ही नहीं करेगा, कोई उन पर ध्यान ही नहीं देगा, कुछ बोलेंगे तो लोग अनसुना करके चल देते हैं। समाज में भी उनकी कुछ नहीं है, मतलब जिसके पास पैसे हैं उसकी बात तो अलग है, मैं उसको गिनता ही नहीं हूँ, लेकिन जिनके पास दिक्कत है उनकी तो discrimination है, और उस discrimination की वजह से उनको मेंटल इश्यूज हो जाते हैं। आप अगर उसको किसी को इज्जत नहीं दोगे, सम्मान नहीं दोगे, एक बूढ़े आदमी को, बुजुर्ग आदमी, वो क्या करेगा? वो तो मेंटली मेंटली इमोशनली वो टूट जाएगा। तो ये जो है ना, इसकी वजह से उनको फिर स्ट्रेस होगा, एंग्जाइटी होगा, depression होगा, ये सब समस्याएं उनको होती हैं। अब एक और चीज़ है, <clears throat> आप देखिए, अब इस चीज़ को हम अभी हम ये भी कहना चाहेंगे, जो मीडिया है, जो हमारा मीडिया है, वो क्यों नहीं हाईलाइट करता है? वो एक कहानी लेकर तो बहुत रायता फैलाता है, दुनिया भर का एक किसी को ले लेगा, कमला हैरिस ने वहाँ वो ये हो गया, वो इंडिया की, अरे भाई तुमको वो इंडिया की थी, उसको कहाँ पड़ी है? लेकिन जो तुम्हारे अपने देश के लोग हैं, जो बुजुर्ग लोग हैं, उनके साथ कितना तकलीफ़ हो रहा है, किस तकलीफ़ से गुजर रहे हैं, तुमको कोई ध्यान ही नहीं है। तो जो मीडिया है, जो ब्यूरोक्रेट है, उनको तो ध्यान देना चाहिए ना। जस्ट बिकॉज उनका वोट बैंक कुछ खास नहीं है, वो मजबूर हैं, वो क्या करें, तो आप उनको सताया जा रहे हो। तो ये जो है ना, ये चीज़ चल रहा है। तो ये discrimination जो है ना, इसको ख़त्म होना चाहिए। इसके खिलाफ एक हमें ऐसा मैसेज करना पड़ेगा, ऐसा माहौल बनाना पड़ेगा। और हमारे जो मीडिया के लोग हैं, जो हमारे अधिकारी लोग हैं, जो सीनियर हो गए, जो अभी रिटायर करने वाले, उनको एक ऐसा माहौल बनाना चाहिए कि <clears throat> जो भी बुज़ुर्ग हैं उनको एक रिस्पेक्टफुल जीवन, रिटायर्ड जीवन उनका उनको मिले।
समाज में उनका सम्मान मिले और अपना बुढ़ापा वो आराम से, इज्जत से, स्वस्थ रूप से बिता सकें और खुशी खुशी बिता के। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और लास्ट एक और चीज़ है जो चैलेंजेस हमारे सीनियर्स इन फेस करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन की दिक्कत, क्योंकि उनका चूँकि बीमार हो गया शरीर तो मोबिलिटी की भी दिक्कत है, कहीं जाने आने में उनको दिक्कत है, उनको कॉन्फिडेंस नहीं रहता है कि हम खुद से हर जगह चाहे इंडिपेंडेंटली कर नहीं सकते हैं, बच्चे उनके बाहर रहते हैं या बिजी रहते हैं या केयर नहीं करते हैं, तो वो कहाँ जाएं, क्या करें, वो घर में ही पड़े रहेंगे, घर में पड़े रहेंगे तो बीमार होंगे, बीमार होंगे उनको मेंटल इश्यू हो जाएगी, फिजिकल इश्यू हो जाएगी। तो ये सब जो चीज़ें हैं ना, पाँच छः चीज़ें जो हमने बात की, ये बहुत तकलीफ़ देह है। और हमारे जितने सीनियर सिटीजन भाई बंधु हैं वो उनको इस चीज़ से रोज़ रूबरू होना पड़ता है, उनको ये झेलना पड़ता है। तो मैं तो बोलूँगा जो भी गवर्नमेंट अथॉरिटी है, जो पॉलिटिशियंस हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो सोशल सर्विस करते हैं, जो मीडिया वाले हैं, जो न्यूज़पेपर वाले हैं, उनको इनकी समस्याओं को उजागर करना चाहिए, हाईलाइट करना चाहिए। इस क्योंकि बुज़ुर्ग है तो लड़ भी नहीं सकते, तो कहाँ जाएंगे, वो अनशन कर सकते हैं क्या, वो क्या करेंगे, लाठी चार्ज, लाठी खाने के लिए जाएं तो लाठी मार के उनको भगा देंगे। तो ये जो है ना, ये ये समाज में ये बदलाव होना चाहिए। और जैसा अभी माहौल चल रहा है, सीनियर सिटीजन की एज भी ज़्यादा हो गई, वो जीते भी ज़्यादा दिन तक हैं, उनको मेडिकल जो भी फैसिलिटी हो गई अभी, जो संसार में ये सब जो डेवलपमेंट हो गया, but they should live happily, they should live with respect, respectfully, ये चीज़ हमें देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये वीडियो मेरा इसी अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए मैंने बनाया। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको ज़रूर फैलाइएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया आपने तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, शुक्रिया, धन्यवाद।